नमस्कार बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो JEE की प्रिपरेशन के लिए 2021 बच के बचे हुए अटेम्प्ट्स के लिए CLC का एक इनिशिएटिव जिसमें हम JEE Main के 2019, 2020 और 2021 के जितने भी क्वेश्चन है सबका यहाँ पर वीडियो Solution आपको दे रहे हैं, ताकि आप JEE Main में देख सके कि किस तरह के क्वेश्चन का पैटर्न वहां पर पूछा जाता है, किस तरह के क्वेश्चंस के जो डेटा होते हैं वो किस तरह से सेट किए हुए होते हैं और उनको उस ड्यूरेशन में किस तरह से हमें सॉल्व करना होता है। इसी कड़ी में हमारा अगला यूनिट 8, जिसमें हम, अ, टॉपिक्स कवर करने वाले हैं HEAT TRANSFER, THERMAL EXPANSION और CALORIMETRY। तो इसमें हम बात करते हैं क्वेश्चन 1 से, देखेंगे किस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे गए हैं इन टॉपिक से। आपको टेम्परेचर डिफरेंस 120 डिग्री का यहाँ पर दिया हुआ है और मेंटेन किया हुआ है two ends of the uniform rod A B. तो जिसकी टोटल लेंथ कितना है 2L और ये लेंथ कितनी है एल बाई टू, है ना। तो थ्री एल बाई टू का सेक्शन है, तो एल बाई फोर, ये भी एल बाई फोर और ये हिस्सा एल और ये हिस्सा कितना है एल बाई टू। हमें पता है थर्मल रेजिस्टेंस क्या होता है। थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है वन अपॉन के एल बाई ए, मतलब R is directly proportional to L. तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर मैं एल लेंथ का रेजिस्टेंस को आर मानता हूं तो ये रेजिस्टेंस कैसे हो जाएंगे बेटा, ये तो हो जाएगा आर बाई टू, ये हो जाएगा आर, ये हो जाएगा आर बाई टू, then उसके बाद आर बाई फोर, then उसके बाद आर और ये हो जाएगा आर बाई फोर, क्योंकि लेंथ एल बाई फोर है ना इसलिए। तो देखो R by four, R by four और आर मिलकर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री आर बाई टू। तो ये हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर आर बाई टू आर और ये हो जाएगा थ्री आर बाई टू। तो इधर लिख दूंगा मैं three R by two, three R by two और आर का पैरेलल कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर ये फिर सॉल्व करने पर आ जाएगा R by two, three R by two और आर का पैरेलल होगा मेरे पास थ्री आर बाई फाइव। देखो three R by two into R upon three R by two plus R, तो ये आएगा थ्री आर बाई फाइव। दो रेजिस्टेंस पैरेलल में सॉल्व करना इस तरीके से, तो इनका इफेक्टिव कितना आएगा three R by two into R upon three R by two plus R, ये इनका पैरेलल हो जाएगा तो थ्री आर बाई फाइव और इधर कितना हो जाएगा आर बाई टू। तो ये जो रेजिस्टेंस आएगा ये तो आ जाएगा अपने पास, अ, ये कितना आ जाएगा थ्री आर बाई फाइव और ये पूरा मिलके हो जाएगा आर। तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस का रेशियो आ रहा है वो क्या आ रहा है, इसको फाइव बाई फाइव लिख सकता हूं मैं, तो थ्री और फाइव के रेशियो में रेजिस्टेंस आ रहा है, रेजिस्टेंस का रेशियो क्या आ रहा है थ्री एस टू फाइव। तो इस आर पे यहाँ पर आपको किस पे पूछा है, पी और क्यू, पी और क्यू का तो यही पॉइंट है, पी और क्यू तो, तो पी और क्यू में कितना ड्रॉप आएगा, तो डेल्टा टी पी क्यू जब आपको निकालना है तो सिंपल सा यहाँ पर डेल्टा टी टोटल, जैसे अपन, अ, करंट इलेक्ट्रिसिटी में वोल्टेज को डिवाइड करते हैं वैसे यहाँ टेम्परेचर को डिवाइड करेंगे, three R by five upon Three R by five plus R. तो यहाँ पर आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो ये कितना आ जाएगा one twenty, three R by five और ये हो जाएगा थ्री बाई एट, एट से ये कैंसिल होगा fifteen times forty five degree centigrade. तो यहाँ पर आपका आंसर बन जाएगा forty five degree centigrade. Okay बच्चों, तो यहाँ ध्यान रखना है आपको, सिंपल क्या करना है, इस पी क्यू सेक्शन का टोटल रेजिस्टेंस निकालो, है ना, पी क्यू सेक्शन का, और इस बचे हुए सेक्शन का रेजिस्टेंस निकालो। टेम्परेचर डिफरेंस को रेजिस्टेंस के हिसाब से डिवाइड कर दो। सीरीज में हमें पता है टेम्परेचर डिफरेंस जो है वो आर के प्रोपोर्शनल होता है, जिस सेक्शन का बड़ा रेजिस्टेंस उसको ज्यादा टेम्परेचर ड्रॉप मिलेगा। ओके बेटा, तो यहाँ पर ही अपना क्वेश्चन हुआ। दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आपको यहाँ रॉड दिया हुआ है एल लेंथ की, room temperature, uniform area of cross section A, इसमें made of metal having coefficient expansion, observe that external compressive force is F is applied, prevent any change. देखो यहाँ पर जब आपको टेम्परेचर बढ़ाओगे तो टेम्परेचर की वजह से जितना लेंथ में चेंज आना चाहेगा, है ना, टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या होगा, एक्सटेंशन, तो हमें उसको कंपेंसेट करने के लिए वापस डेल्टा एल यहाँ पे कंप्रेसिव फोर्स यानी कि इलास्टिसिटी से आपको उतना ही कंप्रेशन देना होगा। तो डेल्टा एल जो टेम्परेचर की वजह से आए और जो डेल्टा एल इलास्टिसिटी की वजह से आए वो इक्वल होना चाहिए। टेम्परेचर की वजह से कितना होता है, L naught alpha delta T, और ये कितना हो जाएगा F L, delta L is F L upon A Y. क्या पूछा बेटा इन्होंने, यंग मॉडुलस पूछा है, तो ये एल से एल काटो तो वाई कितना हो जाएगा, वाई हो जाएगा F upon A alpha delta T. तो ए अल्फा डेल्टा टी कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा मेरा, थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके, सिंपल क्वेश्चन है। थर्मल स्ट्रेस में हम इसको रिलेट भी करते हैं। बेसिकली थर्मल स्ट्रेस भी अगर वो पूछे तो थर्मल स्ट्रेस क्या होता है, ये होता है वाई अल्फा डेल्टा टी, ठीक है, इस तरह से। थर्ड पे आते हैं हम। थर्ड में आपको पूछा है कि हीट सोर्स इसका टेम्परेचर इतना है, इसको दूसरे हीट रिजर्वियर से कनेक्ट किया बाय ए कॉपर स्लेब। तो देखो यहाँ पर एक का टेम्परेचर सोर्स का तो टेम्परेचर है थाउजेंड, इधर कितना है हंड्रेड केल्विन। फिर ये बोल रहे हैं कि एक मीटर थिक कॉपर स्लेब से हमने इसको कनेक्ट किया, तो यहाँ पे बीच में हमने क्या करा, एक स्लेब डाल दी। स्लेब की मोटाई कितनी, एक मीटर है ना, तो एक मीटर मोटी हमने कॉपर की एक स्लैब डाली हुई है ये इस तरह से।
Given that thermal conductivity of copper is this, तो आपको एनर्जी फ्लक्स पूछा है। देखो यहाँ पर सबसे पहले तो आप डायमेंशन देखो, वाट पर मीटर स्क्वायर में आपको आंसर बताना है। सबसे पहले हम हीट फ्लो रेट अगर बताएं तो delta Q by delta T क्या होता है, ये होता है K A delta T by L. लेकिन ये तो पावर होगा ना, बेसिकली ये तो पावर होती है। हमसे क्या पूछा है, पावर बाय एरिया। तो पावर बाय एरिया क्या हो जाएगा यहाँ पर, K delta T divide by L. K की वैल्यू देखो स्टैंडर्ड है पॉइंट वाट वन, और यहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस कितना है थाउजेंड माइनस हंड्रेड, एल कितना दिया है वन मीटर, तो ये सिंपल कितना आ जाएगा मेरे पास आंसर यहाँ पर पॉइंट वन। और कॉपर के लिए आपको वन मीटर थिक दिया हुआ है, टेम्परेचर डिफरेंस आपको दिया हुआ है, तो डिफरेंस हो जाएगा नाइन हंड्रेड, तो ये पॉइंट वन इंटू नाइन हंड्रेड और ये आ जाएगा मेरे पास नाइन्टी। तो नाइन्टी के हिसाब से मेरा सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट बन जाएगा। ओके बच्चों, फिर इसके बाद आता है हमारा फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में आपको देखो, unknown metal of mass 192 gram heated to a temperature of 100 degree centigrade was immersed into a brass calorimeter of mass this containing 240 gram water at temperature this. Calculate the specific heat of unknown metal if water temperature stabilize this. देखो हमने यहाँ पर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे एक अननोन मेटल के स्फेयर को रिलीज किया, तो 192 का तो ये पूरा सिस्टम है, आ, ग्राम इसका मास है, इसका इनिशियल टेम्परेचर कितना था 100, और जो पानी था वो इनिशियल कहाँ पर था, पानी का जो इनिशियल टेम्परेचर था आपको वो 8.4 गिवन है, तो 8.4 डिग्री सेंटीग्रेड तो अपना क्या है पानी, जिसका, और यहाँ कैलोरीमीटर का मास कितना दिया आपको 128 और 240, तो 128 ग्राम का तो कैलोरीमीटर और 240 ग्राम इसमें क्या है पानी। ये पूरा सिस्टम कहाँ तक जाता है 21.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक। और इनिशियली ये स्फेयर कहाँ पे था, ये था 192 ग्राम पे, तो ये था 100 डिग्री सेंटीग्रेड 192 ग्राम। यहाँ पर देखो कैलोरीमेट्री का कंसेप्ट क्या कहता है कि जो ऑब्जेक्ट हाई टेम्परेचर पे होगा वो एनर्जी रिलीज करेगा और जो ऑब्जेक्ट लो टेम्परेचर पे होगा एनर्जी गेन करेगा। तो यहाँ पे आपको एक तो ब्रास की स्पेसिफिक हीट दे दी, तो ये हो जाएगा 128 ग्राम को केजी में कन्वर्ट करें। उसके बाद आपको यहाँ पर ब्रास की स्पेसिफिक हीट दिया है टू नाइन थ्री नाइन्टी फोर, और भाई डेल्टा क्यू क्या होता है, बेसिकली डेल्टा क्यू का फॉर्मूला होता है एम सी डेल्टा टी, तो यहाँ पर सारा डेटा आपको स्टैंडर्ड पुट करना है। फिर इसका डेल्टा टी कितना हो जाएगा, 21.5 में से 8.4 माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा टेन, इलेवन पॉइंट सिक्स और वन पॉइंट फाइव, यानी कि हो जाएगा 13.1। ओके, तो ये 13.1 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर चेंज आ रहा है। पानी के लिए भी इतना ही चेंज आया, टू फोर्टी बाई थाउजेंड। पानी की स्पेसिफिक हीट जो है वो हमें पता है कितनी होती है, फोर टू डबल जीरो।
है ना। पानी के लिए डेटा आपको याद रखना, और इसके लिए भी 30.1 का चेंज ही आएगा। तो पानी को और ब्रास को हीट कहाँ से मिलेगी, उस अननोन मेटल से, जिसका मास है 192 बाई थाउजेंड ग्राम में है, इसको केजी में कन्वर्ट किया, इसके लिए सी मान लिया, और डेल्टा टी कितना हो जाएगा, 100 में से 21.5 माइनस करो तो ये हो जाएगा 78.5। अब इसमें केवल और केवल कैलकुलेशन है बेटा इसमें, तो ये 1000 को कैंसिल करो। इसके बाद जब आप कैलकुलेशन करके सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखो ऑप्शंस दूर दूर हैं, ऑप्शंस दूर दूर हैं तो आप अप्रोक्सीमेशन करें। अप्रोक्सीमेशन करने के बाद जो आपका आंसर आएगा that will be 916 joule per KG per kelvin. Okay, ध्यान रखना बच्चों, इस क्वेश्चन में केवल और केवल कैलकुलेशन ही आपको करनी है। बाकी कंसेप्ट क्या है कि जो, अ, नॉन मेटल का ऑब्जेक्ट है वो ज्यादा टेम्परेचर पर अपनी हीट रिलीज करेगा और उसको कौन गेन करेगा, कैलोरीमीटर, और साथ में यहाँ पर जो पानी है वो गर्म होने में हीट ले लेगा। ओके बेटा, फिर आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में आइस जो है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पे, इसमें ऐड किया 50 ग्राम वाटर 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे। टेम्परेचर जो है वो जीरो हो जाता है, तो अब ये पता चलता है कि 20 ग्राम आइस जो है वो अभी भी बची हुई है। देखो पचास, 20 ग्राम आइस बची हुई है ना, तो ये पूछ रहे हैं कि the amount of ice added to the water, तो कितनी आइस शुरू में रही होगी। तो देखो मैं मान लेता हूं कि एम मास आइस का रहा होगा माइनस ट्वेंटी पे, तो एम मास जो है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड आएगा। उसके बाद अब यहाँ एम मास तो पूरा जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक आया, लेकिन मेल्ट जो होगा ना वो केवल कितना होगा, देखो 20 ग्राम जो है वो बोल रहे हैं कि बाद में बचा हुआ है, है ना, तो एम माइनस ट्वेंटी ही तो मेल्ट हुआ। तो सबसे पहले फाइनली, और जो वाटर है वो वाटर कहाँ पे था, वाटर था 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे, कितना था 50 ग्राम। तो देखो आइस को कितनी हीट चाहिए, M C delta T plus M L M dash, यहाँ एम डैश मास जो है वो मेल्ट हुआ है बस, है ना, सारा मेल्ट नहीं हुआ है। ओके, और ये हो जाएगा M water C delta T, ये किसका है, सी आइस का है, और ये आइस का मास है। तो यहाँ एम सी आइस कितना होता है, हाफ, 20 का चेंज हुआ माइनस ट्वेंटी से जीरो, फिर इसमें से 20 तो अभी भी बचा हुआ है, तो एम माइनस ट्वेंटी मेल्ट हुआ होगा, 80 यहाँ पे लेटेंट हीट लिख दो। एम वाटर, वाटर का मास कितना है अपने पास, वाटर का मास आपको दिया हुआ है 50 ग्राम, ये 1 और ये डेल्टा टी कितना आ जाएगा यहाँ पर, 40 वाला पानी जो है वो जीरो तक आया, तो 40 का इसमें डिक्रीमेंट आ गया टेम्परेचर का। सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, 10 प्लस एटी एम माइनस सिक्सटीन हंड्रेड, ये आ जाएगा टू थाउजेंड, तो एम हो जाएगा three six double zero by ninety, तो ये आ जाएगा यहाँ पर फोर्टी। इसका मतलब फोर्टी ग्राम जो है वो आइस हमने ऐड की होगी इस पूरे सिस्टम में। कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ तक नोट करें। फिर इसके बाद आता है next sixth question. Sixth question में आपको बोला है कि हंड्रेड ग्राम लिक्विड जो है उसका टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड है, इसको पचास ग्राम लिक्विड बी में जोड़ा जिसका टेम्परेचर सेवेंटी फाइव है। जब इनको मिलाया तो कॉमन टेम्परेचर नाइन्टी आता है। The temperature of mixture if hundred gram of liquid A at hundred degree पे और fifty gram of liquid B is fifty degree centigrade. तो जब यहाँ पर ए और बी, इसका कितना है हंड्रेड ग्राम और इसका कितना है फिफ्टी ग्राम, ठीक है, इसका टेम्परेचर कितना है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, मान लिया टी तक आया होगा, और ये कितना था, ये था सेवेंटी फाइव पे, तो इनका कॉमन टेम्परेचर कितना आता है, कॉमन टेम्परेचर जो है वो नाइन्टी आता है। तो देखो इसने कितनी हीट रिलीज की होगी, मास ऑफ ए ये आ जाएगा सौ, specific heat C A delta T कितना है टेन, इधर कितना आ जाएगा फिफ्टी सी बी और ये हो जाएगा फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा मेरे पास सी ए है ना, और ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव सी बी। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ four C A equals to three C B, ठीक है। ये तो पहला केस। दूसरा, जब हमने ए के हंड्रेड ग्राम में बी का कितना मास ऐड किया, बी का जो है वो हमने फिफ्टी ग्राम लिया और इसको फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर ही रखा और इसको हंड्रेड पर रखा। अब कॉमन टेम्परेचर पूछा है तो मैं मान लेता हूँ कॉमन टेम्परेचर टी रहा होगा, तो यहाँ पर तो हंड्रेड लिखेंगे, सी ए हंड्रेड माइनस टी, इधर आ जाएगा fifty, C B T minus fifty. तो यहाँ पर आप इसको कैंसिलेशन करो, टू सी ए को लिखो three by four C B, hundred minus T, ये सी बी से सी बी खत्म, ये कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा यहाँ पर थ्री हंड्रेड माइनस टी, ये टू टाइम्स कैंसिल आउट तो टू टी माइनस फिफ्टी, ठीक है, तो three hundred minus three T, two T minus hundred.
तो ये कितना हो जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा बेटा 200 is five T, sorry 400 is five T, तो टी कितना हो जाएगा 80। तो यहाँ पर जो फाइनल टेम्परेचर आएगा वो आएगा 80 degree centigrade. First option will be correct. Simple सा क्वेश्चन है बेटा CALORIMETRY का, कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है, बस आपको ध्यान रखना है जो ज्यादा टेम्परेचर वाला होता है वो हीट रिलीज करता है और जो कम टेम्परेचर वाला होता है वो हीट गेन करता है। ओके बच्चों, सेवंथ पे आते हैं। बच्चों आपको यहाँ पर एक मेटल बॉल जो है वो पॉइंट वन मास की दी हुई है, पॉइंट वन के जी की। इसको 5 डिग्री सेंटीग्रेड 500 पे लेके गए, एक वेसल में जिसकी हीट कैपेसिटी इतनी है और पानी इतना भरा हुआ उसमें डाला। इनिशियल टेम्परेचर वेसल का कितना था 30, तो आपको फाइनल टेम्परेचर बताना है। तो सिंपल सी बात है, 30 वाला जो ऑब्जेक्ट है मान लिया वो टी पे आया होगा और 500 वाला भी टी पे आया होगा। देखो यहाँ पे एक चीज़ देखो, टेम्परेचर में जो परसेंटेज चेंज दिया हुआ है मैक्सिमम भी 30% दिया हुआ है और 30 का 30% कितना होता है 9। इसका मतलब मैक्सिमम टेम्परेचर भी 39 तक ही पहुंचेगा, मतलब पानी की वेपराइज होने का तो चांस ही नहीं यहाँ पे। तो इस केस में मतलब पानी बॉइल तो होगा नहीं, तो अपन को फेज चेंज कंसिडर नहीं करना है पानी में, है ना। तो यहाँ पर देखो mass of calorimeter, C of calorimeter, mass of water, C of water, T minus thirty delta T, mass of metal, C of metal delta T. Mass of calorimeter कितना है यहाँ पर, मास ऑफ कैलोरीमीटर है मेरे पास, मास ऑफ कैलोरीमीटर आपको डायरेक्ट हीट कैपेसिटी दिया हुआ है तो 800 लिख दो, 0.5 पानी का मास है 4200 ये दिया हुआ है, और T minus thirty ये कितना दिया हुआ है, mass of metal 0.1, specific heat of metal 400 और डेल्टा टी, डेल्टा टी कितना दिया हुआ आपको, ये दिया हुआ है T 500 minus T. Okay, तो यहां पर ही हो जाएगा 800 प्लस 2100, ये आ जाएगा 40, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास 800 2100 यानी कि 2900 T minus thirty forty fifty minus T. एक बार मास देख लेते हैं, इसका पॉइंट वन ही है और स्पेसिफिक हीट है 40, तो 40 और पॉइंट वन कितना बचेगा, 40 बचेगा। डेल्टा टी इतना लिख दिया अपन ने 500 माइनस टी, जीरो से जीरो उड़ा दो तो ये आपके पास कितना बचेगा 290 T minus two ninety into thirty, फिर इधर आ जाएगा 2000 माइनस फोर टी, तो ये हो जाएगा 294 T is 2000 plus 290 into thirty. तो यहाँ से टेम्परेचर जो है वो कितना आ जाएगा मेरे पास 290 और 3, तो 9 3 27, 3 2 6 और 2 8, तो ये आ जाएगा मेरे पास टू थाउजेंड प्लस नौ तिया सत्ताईस, दो तीन दो छः और दो आठ, double zero divide by two ninety four, तो ये आ जाएगा टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। भाई एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड में टू थाउजेंड जोड़ो तो ten thousand seven hundred divide by two ninety four. अब यहाँ पर आपको केवल एक कैलकुलेशन करनी है और ये कैलकुलेशन में जो है ना, देखो अगर अपन पांच बार इसको चार बार काटें तो तीन सौ इंटू चार कितना होता है, ऑलमोस्ट बारह सौ, उससे थोड़ा सा कम आएगा, तो यानी कि चालीस से चार बार भी नहीं कट रहा है, तो अपना आंसर जो है वो फोर्टी से भी कम आएगा। फाइनली जब आप इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो आपका जो आंसर बनेगा वो अप्रोक्सीमेटली बनेगा थर्टी सिक्स टाइम्स, थर्टी सिक्स के आसपास टी फाइनल आपको यहाँ मिलेगा। तो टी फाइनल थर्टी सिक्स मिल रहा है, तो ये बोल रहे हैं कि पानी के टेम्परेचर में ऑलमोस्ट कितने परसेंट चेंज आ रहा है। देखो यहाँ कैलकुलेशन आपको अप्रॉक्स ही करनी पड़ेगी। तो डेल्टा टी परसेंटेज निकालना है तो कैसे निकालेंगे, delta T by T initial. तो ये आ जाएगा मेरे पास thirty six minus thirty divide by thirty into hundred percent, that would be twenty percent. तो ये ट्वेंटी परसेंट का यहाँ टेम्परेचर चेंज होगा। कोई कंफ्यूजन बच्चों? कुछ क्वेश्चन यहाँ ध्यान रखना कैलकुलेटिव जरूर पूछे गए JEE Main में, तो उनमें कैलकुलेशंस में थोड़ा सा आप टाइम कंज्यूम करें, बाकी कंसेप्ट जो है उसमें बिल्कुल इजी चल रहे हैं। अगला है two rod A and B identical dimension, temperature thirty पे है, A is heated up to one eighty and B is up to T degree centigrade. Now the new length of the rod are same if the ratio of coefficient. देखो यहाँ पे शुरुआत में इनकी आइडेंटिकल डायमेंशन है, बाद में एक को थर्टी पे अपन ने शुरुआत में दोनों थर्टी पे, एक को वन एटी पे लेके गए और एक को टी पे लेके गए, तब भी उनकी लेंथ सेम है। तो आपको यहाँ बताना है कि ratio of coefficient of expansion जो है वो A to B is four S to three, then the value of T. तो यहाँ पर देखो एल ए और एल बी सेम है, L naught one plus alpha A delta T, delta T A के लिए है ना, और ये एल नॉट बी किसके लिए, ए के लिए, L naught B one plus alpha B delta T B. अब एल नॉट ए कितना हो जाएगा यहाँ पर, एल नॉट ए आएगा मेरे पास L alpha A four S to three का रेशियो ना, तो इसको फोर मान लो और इसको फोर एस टू थ्री, तो इसको फोर अल्फा बी मान लो आप, चलो है ना। अब ये चीज तो कट जाएगी, देखो इसको डायरेक्ट उड़ा दो है ना, तो एक इक्वेशन इक्वल आने का मतलब alpha A delta T A equals to alpha B delta T B, alpha A और बी ये हो जाएगा फोर, फोर अल्फा मान लो, डेल्टा टी कितना हो जाएगा मेरे पास one eighty minus thirty, three alpha T minus thirty, ये आ गया। ये अल्फा से अल्फा कट जाएगा, तब यहाँ पर देखो क्या चीज उड़ेगी, अल्फा से अल्फा उड़ेगा, ये बचेगा four into one fifty three T minus thirty, तो ये फिफ्टी टाइम्स कैंसिल आउट, ये हो जाएगा टू हंड्रेड, तो टी हो जाएगा टू हंड्रेड थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। ये मेरा यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है वो इजीली आ रहा है। ओके बच्चों, कोई कंफ्यूजन इसमें? फिर नाइन्थ क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन में आपको बोला है थर्मोमीटर जो है वो लीनियर स्केल में value x naught when in contact with boiling water, और जब कॉन्टेक्ट आइस, तो यहाँ पर एक्स नॉट तो इसका अपर पॉइंट हो जाएगा, एक्स नॉट बाई थ्री इसका लीनियर बॉटम पॉइंट हो जाएगा, जिसको हम बोलते हैं लोअर पॉइंट या फ्रीजिंग पॉइंट। तो मेल्टिंग, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट इस तरह से। टेम्परेचर क्या होगा जब ये कांटेक्ट में, जब ये x naught by two read करे। देखो जब ये एक्स, तो अपने पास लीनियर स्केल क्या होता है, एक्स माइनस लोअर पॉइंट, या इसको हम बोल देंगे मेल्टिंग पॉइंट, हाँ बॉइलिंग, सॉरी मेल्टिंग पॉइंट और boiling point minus melting point. यहाँ सेंटीग्रेड में कितना हो जाएगा, zero minus hundred minus zero, तो x minus x naught by two, x naught minus x naught by three, C by hundred हो गया। ये कितना हो जाएगा, x minus x naught by two. अच्छा इसमें आपको एक्स नॉट बाई टू तो फाइनल रीडिंग दी हुई ना, तो यहाँ तो आपको एक्स नॉट बाई थ्री रखना पड़ेगा ना, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा देखो, one by two minus one by three, x naught by six, two x naught by three, C by hundred. तो ये हो जाएगा अपने पास, सॉल्व करोगे तो एक्स नॉट से एक्स नॉट खत्म, ये आ जाएगा हमारे पास one by six, two by three, C by hundred. तो ये टू टाइम्स कैंसिल आउट, तो C is four hundred, hundred by four, तो सी हो जाएगा हंड्रेड बाई फोर यानी कि ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर मेरा फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव नाइन्थ का। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? नेक्स्ट आता है cylinder of radius r is surrounded by cylindrical shell of inner radius r one and outer radius two R. The thermal conductivity of material inner cylinder is K one, outer की के टू। देखो यहाँ पर आर रेडियस का एक सिलेंडर है जिसका मटेरियल है के वन, दूसरा जो है वो कौन सा है के टू। तो ये आर से कहाँ तक है, आर से टू are तक है ना, तो आर से टू are तक का जो मटेरियल है वो दूसरा वाला है और इसकी जो कंडक्टिविटी है वो है के टू। ये है are to और ये आर वन. ठीक है बच्चों, अब आपको बोल दिया जाता है कि Assuming no heat loss the effective thermal conductivity of system for heat flow along the length. जब देखो along the length heat flow हो रहा है तो अपन ऐसा मानेंगे कि सेम डायमेंशन का, मतलब कि टू आर रेडियस का ही एक सिलेंडर में ले लेता हूं एल लेंथ का, और इसका रेजिस्टेंस सेम आना चाहिए, यही हुआ ना। तो जब हीट जो है वो इस तरह से फ्लो हो ऐसे, तो ये दोनों जो सिस्टम है इनमें टेम्परेचर डिफरेंस सेम रहेगा। सपोज यहाँ पे मैंने कुछ टी वन लगाया और यहाँ टी टू लगाया, यहाँ कुछ टी वन है उतना ही टी वन टी टू के लिए। तो जब यहाँ पर हीट फ्लो, देखो temperature difference same, heat flow same बोल दिया इसमें, तो इस केस में हीट जो है वो अलोंग the length flow रहा है। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, दोनों पैरेलल में जुड़े हुए हैं। पैरेलल में एल इफेक्टिव कैसे, आर क्या होता है, यहाँ पर आर हो जाएगा पैरेलल में one upon R is one upon R one plus one upon R two. R क्या होता है, one upon K L by A, तो ये हो जाएगा K into area effective upon L, K one area one upon L, और इधर हो जाएगा K two area two upon L. देखो एल तो सब में सेम है ना, तो एल तो कट जाएगा। के इफेक्टिव एरिया इफेक्टिव कितना हो जाएगा, पाई इंटू टू are का होल स्क्वायर, इधर आ जाएगा K one pi R square plus K two pi four R square minus R square. तो ये देखो सॉल्व करोगे, एरिया टू लिख दिया अपन ने, तो सॉल्व करने पे के इफेक्टिव आएगा मेरे पास K one plus three K two by four, K one plus three K two by four मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ सही है। ओके बच्चों, देखो इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर एक थर्मली इंसुलेटेड वेसल दिया हुआ है, कंटेन जिसमें 150 ग्राम वाटर है ना। अब यहाँ पे एक वेसल है जिसमें कुछ पानी दिया हुआ है, कुछ यहाँ पर ऊपर हवा रही होगी। आपने क्या करा, इस हवा को तो बाहर निकाल लिया, हवा के बाहर आने से यहाँ वैक्यूम क्रिएट हुआ, तो यहाँ पे कुछ वाटर जो है वो स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है और कुछ वाटर फ्रीज हो रहा है। तो हवा को एडियाबेटिकली बाहर निकाला, मतलब क्या हुआ कि हवा ने ना तो पानी की हीट ली और ना पानी को हीट दी, पर जो पानी 150 ग्राम था, मान लिया इसमें पूछा है कि इवेपोरेटेड वाटर का मास बताओ, तो मैं मान लेता हूं कि एम ग्राम जो है वो इवेपोरेट हुआ होगा और बाकी 150 माइनस एम क्या हुआ होगा, फ्रीज हुआ होगा, इतना फ्रीज और इतना इवेपोरेट, ठीक है। तो इवेपोरेट यहाँ पे हो गया, बाकी जो मास था वो, तो इस केस में जो इवेपोरेट होगा उसको हीट चाहिए और जो मास जो है वो फ्रीज होगा उसको हीट रिलीज करनी है। तो 150 माइनस एम ने जो हीट रिलीज की होगी, लेटेंट हीट ऑफ फ्रीजिंग, वो बाकी एम मास को वेपराइज करने के काम आई होगी। आपको दोनों तरह की हीट दिया हुआ है, वेपराइजेशन की कितनी दी है, two point one zero into ten to the power six, और ये हो जाएगा मेरे पास three point three six, one fifty minus M Three point three six into ten to the power five. तो इस केस में कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी माइनस एम, और यहाँ पर अगर आप इसको लिखें तो इसको 21 लिखें, 3.36 और बाकी इधर लिखें एम इंटू ट्वेंटी वन। इसको आप सॉल्व करेंगे बच्चों तो one fifty three point three six twenty one plus three point three six M. तो यहाँ पर आपके पास एम की वैल्यू आएगी one fifty three point three six, ये हो जाएगा forty four point three six. One fifty into three point three six ये होगा ऑलमोस्ट 500 के आसपास। 500 को आप ऑलमोस्ट 25 से डिवाइड कर दो, ऑप्शन दूर दूर है ना, मैं अप्रोक्सीमेशन कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं। 500 को आप ऑलमोस्ट 25 से डिवाइड कर रहे हो तो 25 से डिवाइड करने पे अपना आंसर ऑलमोस्ट 20 ग्राम बनना चाहिए। तो 20 ग्राम अपना आंसर इलेवेंथ का आ रहा है। ओके बच्चों, तो अप्रोक्सीमेशन हम करेंगे क्योंकि ऑप्शंस काफी दूर दूर हैं, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने पे अप्रोक्सीमेटली 20 ग्राम आपका बन जाएगा। ओके, इसने भी देखो क्लोजेस्ट टू लिखा हुआ, मतलब आपको अप्रोक्सीमेशन करना है। ओके बेटा, फिर ट्वेल्थ पे आते हैं हम। ट्वेल्थ में देखो यहाँ पर इन्होंने two identical beaker A and B contain equal volume of two different liquid at 60 degree centigrade left to cool down. Liquid A has density this, specific this, B के लिए डेंसिटी और specific heat. Which describe temperature versus time schematically assume emissivity of both beaker same. देखो यहाँ पर जो है ना आपको दो आइडेंटिकल बीकर दिए हुए, दोनों में आपको टेम्परेचर जो है डिफरेंट लिक्विड का 60 डिग्री दिया हुआ है और यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो दिया हुआ है। देखो सबसे पहले जो बीकर है, बीकर का जो डायमेंशन है वो सब सेम है, तो इसका मतलब जो रेट होता है वो होता है sigma A epsilon T four. तो शुरुआत में तो क्या होगा, सेम रेट से हीट लॉस होगा, लेकिन हमें पता है कि जो हीट कैपेसिटी है स्पेसिफिक हीट ए वाले की कितनी है 2000 और बी वाले की कितनी है 4000। मतलब जो ज्यादा स्पेसिफिक हीट होती है वो धीरे धीरे गर्म होते हैं ऑब्जेक्ट और धीरे धीरे ठंडे होते हैं। मतलब बी वाला जो है ना वो धीरे धीरे ठंडा होगा, तो बी वाला जब धीरे धीरे ठंडा होगा तो ए का टेम्परेचर तेजी से कम हो जाएगा, बी का थोड़ा धीरे धीरे कम होगा, तो बी का टेम्परेचर धीरे धीरे कम होगा। इसका मतलब मेरा यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। केवल आपको बस यही इसमें चेक करना था बच्चों, है ना, कि जो बी है specific heat of B greater than specific heat of A, इसका मतलब B will cool slowly.
जिसकी स्पेसिफिक हीट ज्यादा वो धीरे धीरे ठंडा होगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? देखो बच्चों यहाँ पर आपको मासलेस स्प्रिंग दी हुई है, अटैच किया हुआ एक मास के साथ। तो इस तरह से एक स्प्रिंग है जिसको अपन ने मास के साथ अटैच किया हुआ और ये पूरा सिस्टम पानी के अंदर ऑसिलेशन कर रहा है। इस तरह का एक कंडीशन यहाँ दी गई है। फिर ये बोल रहे हैं कि जब स्प्रिंग को स्ट्रेच करते हैं 2 सेंटीमीटर से तो सिस्टम रिलीज होता है और वाइब्रेशन शुरू करता है। फिर बाद में डैम्पिंग की वजह से जब पूरा सिस्टम ऑसिलेशन बंद कर देगा तो आपको बताना है पानी का टेम्परेचर कितना बढ़ा। तो जो भी इनिशियल एसएचएम की एनर्जी होगी हाफ के स्क्वायर, वो सारी की सारी एमसी डेल्टा टी में चली जाएगी। अब यहाँ पर हाफ के कितना है 800, ए कितना था टू बाई हंड्रेड सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया। मास ऑब्जेक्ट का कितना है हाफ, स्पेसिफिक हीट कितनी ऑब्जेक्ट की 400, डेल्टा टी, इसमें इनिशियल टेम्परेचर कितना दिया हमें, आपको इनिशियल टेम्परेचर नहीं दिया लेकिन आपसे पूछा है चेंज इन टेम्परेचर, तो आपसे डेल्टा टी ही पूछा है। वाटर का मास कितना है 1 और वाटर की स्पेसिफिक हीट 4810। देखो बच्चों ये पूरा जो क्वेश्चन है वो एक कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है। अब इसमें आपको यहाँ पर 400 4 बाई हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ये आ जाएगा 200 प्लस 4184 डेल्टा टी। तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये दो जीरो से दो जीरो उड़ा दो, ये कट जाएगा मेरे पास चार चौक सोलह, सोलह तो sixteen by hundred delta T हो जाएगा sixteen by hundred divide by four three one eight, four three eight four. तो इस केस में ये आ जाएगा 16, इसको ऑलमोस्ट 4384 को 4400 ऐसे कर दूं अप्रोक्सीमेशन में, डिवाइड बाय 100। अब इसको ऐसा करते हैं टेन पावर माइनस फोर है ना, इसको लिखते हैं one sixty by forty four approximation में ten to the power minus five. तो इतना अप्रोक्सीमेटली टेन पावर माइनस फाइव kelvin का चेंज यहाँ आ रहा है, है ना, अप्रोक्सीमेशन में देखो ये, तो अपना आंसर जो होगा वो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ ठीक हो जाएगा। ओके बच्चों, फिर आता है फोर्थ। फोर्थ में यहाँ पर two material having coefficient of thermal conductivity three K and K and thickness this are joint to form a slab. Temperature जो है इनका वो है, तो आपको यहाँ पर क्या बताना है, कॉमन टेम्परेचर पूछा है। तो देखो जितनी हीट यहाँ से फ्लो के आएगी उतनी इधर जाएगी, ये मान लेता हूँ थीटा होगा, तो I one equals to I two, क्योंकि सीरीज में जो करंट होती है वो सेम होती है। आई क्या हो जाएगा, theta two minus theta divide by thermal resistance L upon K, और ये कितना हो जाएगा theta minus theta one ठीक है, तो ये तो सब कट गया अपने पास, सॉरी इधर थ्री डी आ जाएगा बस, तो थ्री इधर बचा उधर का थ्री बचा, तो ये आ जाएगा मेरे पास three theta two minus theta, theta minus theta one by, तो ये कितना हो जाएगा nine theta two minus nine theta, theta minus theta one, तो ये हो जाएगा मेरे पास theta two plus theta one divide by ten is theta, तो थीटा टू प्लस थीटा, हाँ theta one by ten plus nine theta two by ten, तो अपना ऑप्शन यहाँ कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन सही। ओके बच्चों, फिर आता है फिफ्टीन क्वेश्चन, 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे एक ब्रास वायर इसका रेडियस है one M M, hung from the ceiling, small mass M is hung from the free end of wire, wire is cooled down by this, the regain its original length of 0.2 meter। तो यहाँ पर देखो आपको 0.2 मीटर का जो एक्सटेंशन है, है ना, जब अपन ने यहाँ पर कूल किया तब जाकर के उसने ओरिजिनल लेंथ गेन की, मतलब 0.2 मीटर का इलास्टिसिटी की वजह से भी इलोंगेशन आया होगा। तो यहाँ पर डेल्टा एल जो है वो 0.2 मीटर है, ये डेल्टा एल किसकी वजह से आया है, तो आपका एल अल्फा डेल्टा टी, ठीक है, और यही डेल्टा एल को मैं लिख सकता हूँ F L upon A Y. अब यहाँ पर आप देखें तो इन दोनों रिलेशन को हम यूज करें तो आपसे क्या पूछा है, यंग्स मॉडुलस पूछा है, तो वाई क्या हो जाएगा बच्चों, F L upon A delta L. F कितना है आपको यहाँ मास दिया हुआ है एम, जिसकी वैल्यू आपको पूछिए, अच्छा यहाँ पर आपको मास की वैल्यू पूछिए ना, तो देखो ये हो जाएगा F equals to A Y by L delta L. अब यहाँ पर एम आपसे पूछा है, जी की वैल्यू 10 लेनी है, रेडियस दिया हुआ वन एम एम, इसका मतलब कि pi ten to the power minus three का स्क्वायर, वाई कितना हो जाएगा ten to the power eleven divide by L. L का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, ओरिजिनल लेंथ कितना है 0.2 मीटर और डेल्टा एल। अब यहाँ देखो डेल्टा एल भी हमें नहीं पता कि इसमें ओरिजिनल लेंथ आएगी, ये तो पता है कि ओरिजिनल लेंथ ऑफ this, लेकिन ओरिजिनल लेंथ से पहले कितना चेंज आएगा वो तो नहीं पता है ना। तो यहाँ पर डेल्टा एल निकालने के लिए आपको ये वाला कंसेप्ट यूज करना होगा, एल अल्फा डेल्टा टी। तो एल अल्फा डेल्टा टी से क्या आ जाएगा आपके पास, एल कितना दिया आपको 0.2, अल्फा कितना दिया आपको टेन पावर माइनस फाइव और टेम्परेचर डिफरेंस कितना दिया है 20, तो ये जाएगा 20 का four into ten to the power minus five.
इसको जब मैं यहाँ पुट करूंगा वैल्यू को, तो बच्चों यहाँ पर देखें, इसमें जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा ten M is minus six और माइनस फाइव, माइनस इलेवन और प्लस इलेवन खत्म, तो आ जाएगा pi into four divide by कितना आएगा इधर पॉइंट टू, तो पॉइंट टू से ही कटेगा ट्वेंटी टाइम्स, तो twenty pi by ten M, तो ये आ जाएगा टू पाई। अब टू पाई, पाई होता है थ्री पॉइंट वन फोर, तो टू पाई तो उससे भी ज्यादा है। अब यहाँ पे उसके पास का ऑप्शन देखो कौन सा है, इसके पास का ऑप्शन जो है वो है नाइन के जी वाला, तो यहाँ पर नाइन के जी जो है अपना अप्रोक्सीमेटली आंसर यहाँ बनेगा, बाकी सारे ऑप्शन जो है वो दूर दूर है उससे दो, है ना, बाकी तो बहुत छोटे ऑप्शन दिए हुए हैं, है ना, तो ये नाइन के जी अपना ऑप्शन के हिसाब से ठीक होगा फिर। ओके बच्चों, फिर आता है आपके पास जब M one gram ice minus ten पे है, इसको एम टू ग्राम वाटर में, तो आपको लेटेंट हीट आपको दिया हुआ है, लेटेंट हीट आपको बताना है, और इसमें ये बोल रहे हैं कि फाइनली पूरी आइस जो है वो मेल्ट होती है और फाइनल टेम्परेचर जीरो होता है। तो एम वन ग्राम जो है वो माइनस टेन से पहले जीरो की आइस बनेगा, फिर उसके बाद जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का वाटर बनेगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहां से एम टू क्या हो जाएगा मेरे पास, ये आपको दिया हुआ है फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो इस केस में क्या हो जाएगा अपने पास एम वन, और आइस के लिए आपको लेटेंट स्पेसिफिक हीट कितना दिया हुआ है, पॉइंट फाइव दिया हुआ है। एम वन कितना दिया है यहाँ पर, एम वन को एम वन ही रखा है तो पॉइंट फाइव और डेल्टा टी कितना टेन का, एम वन इंटू एल, इधर एम टू, पानी की स्पेसिफिक हीट कितनी दी इन्होंने, पानी के लिए स्पेसिफिक हीट नहीं दी तो आपको फिर बाय डिफॉल्ट जो होता है वो मानना है वन, और टेम्परेचर चेंज फिफ्टी माइनस जीरो, तो एल की वैल्यू क्या जाएगा fifty M two minus five M one upon M one, तो ये जाएगा fifty M two by M one minus five, तो fifty M two by M one minus five मेरा फोर्थ ऑप्शन जो है वो यहाँ करेक्ट हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है बच्चों ये तो। सेवनटीन्थ में वन के जी वाटर जो है टू हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे है, heated in electrical kettle whose heating element has mean average resistance this, RMS voltage जो है वो इतना है, तो लॉस जो है वो केटल बताना आपको कितना टाइम लगेगा पानी को एवेपोरेट में। देखो मान लिया केटल जो है वो इतनी रेट से हीट प्रोड्यूस कर रहा होगा we square by are से, उसमें मान लो डेल्टा टी टाइम लगेगा, तो पानी को अगर पूरा इवेपोरेट होना है तो उसका टेम्परेचर मुझे एक बार तो हंड्रेड ट्वेंटी से हंड्रेड तक लेके जाना पड़ेगा, और फिर उसी पानी को मुझे इवेपोरेट करवाना होगा। तो इतनी हीट चाहिए मुझे टोटल, मान लिया उतनी हीट हमें डेल्टा टी टाइम में मिलती है। तो we square कितना हो जाएगा, 200 का square divide by R, resistance कितना दिया इन्होंने 20, और ये डेल्टा टी। पानी कितना दिया है, वन के जी वाटर, यानी कि थाउजेंड, वन के जी को वन के जी रहने दो स्टैंडर्ड यूनिट में, फोर टू डबल जीरो पानी के लिए एटी प्लस वन। अब देखो इसमें क्या है, आपको लेटेंट हीट की वैल्यू डालनी है। लेटेंट हीट जो इन्होंने दिया है 22 पॉइंट, ये बेटा यहाँ पे 22 पॉइंट, अ, ये एक्चुअली डेटा ये है इतना, ये पॉइंट यहाँ नहीं है, है ना। तो 2260, तो यहाँ पर 2260 किलो जूल है ना, किलो का मतलब टेन टू the power three और आ जाएगा। चलो अब ऐसा करते हैं पूरे डेटा को, देखो ये कितना आएगा 2000 डेल्टा टी, ये हो जाएगा 336 टेन टू the power three, और इधर आ जाएगा 2260 ten to the power three, ten to the power three तो पूरा उड़ा दो, तो डेल्टा टी कितना आएगा मेरे पास यहाँ पर, डेल्टा टी आ जाएगा 336 plus 2260 divide by 2, तो ये कितना आएगा अप्रोक्सीमेटली, ये इसको मैं अगर, अ, 400, इसको 300 और ये 3600 डिवाइड बाई 2 लिखता हूँ तो अप्रोक्सीमेटली आएगा मेरे पास 1300 सेकेंड। इसको आप डिवाइड बाई 60 करेंगे बच्चों, तो 60 से डिवाइड करने के बाद अप्रोक्सीमेटली आपके पास जो टाइम बनेगा वो बनेगा 22 मिनट। बाकी ऑप्शन दूर दूर है ना, तो आपका 22 मिनट अप्रोक्सीमेट टाइम आ जाएगा। ओके बच्चों, तो आपका अप्रोक्सीमेट टाइम कितना होगा 222 मिनट। ओके, नोट करें इसको। फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसमें आता है अपना एटीन्थ, तो 17 का एटीन्थ में देखते हैं। आपको non isotropic solid, uh, solid metal cube के लिए एक्सपेंशन कोएफिशिएंट दिया हुआ है, एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में इतना और जेड एक्सिस में इतना। तो देखो हमें पता है जो वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट होता है वो होता है अल्फा एक्स, अल्फा वाई और अल्फा जेड। तीनों डायमेंशन के लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट को ऐड करने से वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट गामा आता है। अब यहाँ अल्फा एक्स कितना हो जाएगा इस केस में, five into ten to the power minus five. Alpha Y कितना आ जाएगा, point five into ten to the power minus six. फिर उसके बाद ये आएगा point five into ten to the power minus six.
तो ये हो जाएगा अपने पास five plus point five plus point five into ten to the power minus five. Okay, तो ये आएगा मेरे पास six into ten to the power minus five. मुझे किस फॉर्म में रखना है, ten to the power minus six की टर्म्स में, तो इसको लिखो sixty into ten to the power minus six. तो आपका इंटीजर में वैल्यू क्या हो जाएगी, ये एक्स। तो एक्स जो है यहाँ पर सी जो है वो सी कितना हो जाएगा, सी इक्वल्स टू सिक्सटी। तो ये मेरा ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा सी की वैल्यू वाला। ओके बच्चों, फिर उसके बाद आता है मेरे पास नाइनटीन्थ क्वेश्चन। इसमें आपको बोला है एम ग्राम जो है वो स्टीम है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे, इसको मिक्स किया जाता है 200 gram ice and its melting point in thermally insulated chamber. तो आइस जो है वो मेल्टिंग पॉइंट पे ही है और उसमें अपन ने एम ग्राम स्टीम 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे मिक्स किया। इसमें जो है वो लिक्विड 40 डिग्री सेंटीग्रेड का आता है, मतलब कि 200 ग्राम जो आइस है 0 डिग्री सेंटीग्रेड की वो पहले तो मेल्ट हुई होगी, है ना, तो उसने पानी बनाया होगा, फिर वो 40 तक गई होगी, यहां तक तो उसको एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। और इधर से जो आपने स्टीम यूज की थी कितनी थी बेटा, एम ग्राम। अब ये एम ग्राम स्टीम जो है वो अपन ने कितने पे रखा हुआ, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा हुआ था। ये पहले तो वाटर में कन्वर्ट होगा 100 डिग्री सेंटीग्रेड के, और फिर बाद में 40 डिग्री सेंटीग्रेड के वाटर में आएगा। तो इसको टोटल कितनी हीट चाहिए, 280 होता है लेटेंट हीट जो होती है वो आपको दिया हुआ है मेल्टिंग की 80, और इधर 200 1 40 माइनस 0, ये कौन सा है जो स्पेसिफिक हीट जो उसको टेम्परेचर बढ़ाने के लिए चाहिए वो हीट। यहाँ ये जब स्टीम कंडेंस होगी ये कितना हीट रिलीज करेगी, एम इंटू फाइव फोर्टी, और ये हो जाएगा अपने पास M into one into sixty, तो सिक्सटीन हंड्रेड प्लस ये कितना हो जाएगा, आठ दो सोलह, सिक्सटीन थाउजेंड, है ना। चलो अपन देखते हैं, एम मास आपसे पूछा है तो एम ये हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी, और इधर कितना आ जाएगा आपके पास, ये तो हो जाएगा sixteen thousand, eight thousand, six twenty M, यही होगा। तो ये हो जाएगा आपके पास 26,000 बाय this. ये अपना आंसर जो आएगा वो ग्राम में आएगा, तो ग्राम में आपका जो 19 में आंसर बनेगा वो अप्रोक्सीमेटली कितना बनेगा देखते हैं। देखो इसको अगर मैं कैंसिल करूं तो ये ऑलमोस्ट 4 टाइम्स कैंसिल होगा, ऑलमोस्ट है ना, तो अप्रोक्सीमेटली 40 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। तो अपना जो आंसर आएगा वो 40 ग्राम यहाँ पर आ जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, है ना। और यहाँ पर 200 ग्राम आइस था वो अपन ने लिया हुआ था, कोई दिक्कत नहीं है। तो अप्रोक्सीमेटली आपका आंसर आ जाएगा 40 ग्राम स्टीम। ओके बच्चों, आते हैं हम नेक्स्ट 20 पे। 20 में आपको 3 कंटेनर दिए हुए हैं, C one, C two, C three, जिनमें डिफरेंट टेम्परेचर पे पानी है। Table below show the final temperature T when different amount of water given in litre. तो यहाँ पर देखो बच्चों, आपको लीटर में जो है वो पानी दिया हुआ है, ठीक है, और इनको जब आपस में मिक्स किया हुआ है तो अब आपको यहाँ पर थीटा की वैल्यू बतानी है। देखो जब 1 लीटर इसका और 2 लीटर इसका लिया तो टेम्परेचर कितना आया, 60 फाइनल टेम्परेचर, ठीक है। अब इसका टेम्परेचर नहीं पता तो मैं इसका टेम्परेचर मान लेता हूं टी वन, इसका मान लेता हूं टी टू और इसका मान लेता हूं टी थ्री। ओके बच्चों, सबसे पहले सी वन सी टू को जब मिलाया तो यहां से अपने पास क्या रिलेशन बनेगा, एक लीटर, एक लीटर का मास अगर मैं एम वन मानूं तो ये हो जाएगा मेरे पास M one T one minus sixty और ये C one equals to twice of M two C two और ये हो जाएगा कितना सिक्सटी माइनस टी टू। एक रिलेशन तो ये आया इससे, दूसरा इससे क्या रिलेशन आएगा मेरे पास, यहां पर मैं M two C two T two minus thirty और इस केस में अपन ऐसा करते हैं, मान लेते हैं कि जो, अ, 60 है वो मान लो हाईएस्ट टेम्परेचर ही है, तो या ये लोएस्ट है, तो अपन इसको ऐसा करते हैं प्लस करके लिख देते हैं, है ना। मैं मान लेता हूं कि दोनों ऑब्जेक्ट जो है वो हीट गेन ही कर रहे होंगे, अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं ना कि दोनों ऑब्जेक्ट हीट गेन करेंगे, तो twice of M two C two T two minus sixty equals to zero, पहली इक्वेशन ये। दूसरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, M two C two T two minus thirty और इधर हो जाएगा मेरे पास two M three okay C three T three minus thirty equals to zero, second equation. तीसरी इक्वेशन यहाँ पे क्या हो जाएगी, two M one C one T one minus sixty plus M three C three T three minus sixty zero, ये मेरे पास तीसरी इक्वेशन, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि अब इसमें फाइनल टेम्परेचर जो है वो टी हो जाता है, है ना। तो टी का यहाँ पे वैल्यू बतानी है, टी मतलब कि ये थीटा बताना है, फाइनल टेम्परेचर इस केस में थीटा है। कब, जब आपने एम वन को मिलाया एक लीटर, देखो एक लीटर के मास को मैं सी वन के लिए एम वन मान रहा हूँ, सी टू के लिए एम टू और सी थ्री के लिए एम थ्री। यहाँ दो लीटर है मतलब टू एम थ्री हो गया मास, है ना, इसे। फिर ये हो जाएगा T one minus theta M two C two T two minus theta M three C three T three minus theta मिला के जीरो। अब आपको यहाँ शुरू की दो इक्वेशन से जो रिलेशन निकलेंगे सी की वैल्यूज के, वो आपको यहाँ पुट करने हैं, ठीक है। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है और इससे आपको एम और सी में कुछ रिलेशंस यहाँ मिलेंगे। ओके बच्चों, फिर उसके बाद पूरा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। अब देखो बच्चों, यहाँ पर जो लिक्विड है वो कौन सा है, पानी। पानी के लिए एक लीटर का मास वन के जी होता है, तो यहाँ पर स्पेसिफिक हीट वन होती है ना, तो यहाँ पर इस पूरे डेटा को मैं अब देखो कैसे सिंपल करता हूँ। एम वन सी वन की जगह लिख दो वन, तो one T one minus sixty plus two T two minus sixty equals to zero. इससे क्या आएगा, T one plus two T two equals to one twenty, तो T one plus two T two equals to one twenty, पहली इक्वेशन ये। यहां से क्या आएगा, टी टू माइनस थर्टी और टू टी थ्री, तो यहां से आ जाएगा मेरे पास दूसरे वाले से T two plus two T three equals to कितना हो जाएगा, थर्टी और सिक्सटी नाइनटी। और इसके बाद ये कितना आ जाएगा, टू टी वन और टी थ्री, तो two T one plus T three और ये आएगा सिक्सटी और सिक्सटी का डबल वन एटी, तो ये आ जाएगा वन एटी। इन तीनों इक्वेशंस को जब आप जोड़ोगे तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, by one plus two plus three, one plus two plus three कितना आ जाएगा, टू टी वन, ये देखो three T two, three T one और थ्री टी थ्री, तो three T one plus T two plus T three जोड़ने पे कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा वन ट्वेंटी, नाइनटी और वन एटी, तो ये हो जाएगा टू सेवेंटी और ये आ जाएगा अपने पास टू सेवेंटी और वन एटी और नाइनटी, टू सेवेंटी और वन ट्वेंटी कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी और वन ट्वेंटी यानी कि थ्री नाइनटी। तो T one plus T two plus T three आएगा मेरे पास वन थर्टी। अब इस इक्वेशन को जब आप सॉल्व करोगे तो यहाँ क्या बनेगा, T one plus T two plus T three is three theta, ठीक है। एक बार वापस क्रॉस चेक कर लेते हैं अपन। सिक्सटी दो वन ट्वेंटी और सिक्सटी वन एटी, सॉरी यहाँ वन एटी आएगा ना, तो वन एटी के हिसाब से सत्तर और जोड़ दो तो ये आपके पास बनेगा वन एटी। देखो सिक्सटी और ये सिक्सटी, सॉरी हाँ टी टू माइनस सिक्सटी और टी वन माइनस सिक्सटी, तो सिक्सटी और वन ट्वेंटी तो वन एटी। इधर कितना हो जाएगा सिक्सटी और थर्टी नाइन्टी, इधर हो जाएगा वन ट्वेंटी और सिक्सटी वन एटी, तो ये हो जाएगा फोर फिफ्टी, सॉरी तो फोर फिफ्टी से आपका आंसर बनेगा वन फिफ्टी। वन फिफ्टी जब आप यहाँ रखोगे तो थ्री थीटा, तो थीटा कितना हो जाएगा आपके पास फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहाँ पर तीनों कंटेनर में पानी है, इसलिए अपनी कैलकुलेशन जो है वो आसान हुई। कोई और लिक्विड होता तो फिर वो मास और स्पेसिफिक हीट के बारे में और इंफॉर्मेशन देते। ओके बच्चों, फिर इसके बाद आता है when temperature of metal wire is increase zero to ten, length increase by this, तो मास डेंसिटी में कितना चेंज होगा। देखो लेंथ अगर इंक्रीज हो रही है पॉइंट जीरो टू परसेंट, तो वॉल्यूम कितना होता है, वॉल्यूम होता है एल क्यूब पे डिपेंडेंट। अब वॉल्यूम अगर एल क्यूब पे डिपेंडेंट है तो अल्फा कितना हो जाएगा, सॉरी गामा, वॉल्यूम का परसेंटेज चेंज कितना आएगा, वो आएगा three times of delta L percentage, ये हो जाएगा three into point two percentage यानी कि पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट, ये क्या हो जाएगा डेल्टा वी परसेंट। तो इस केस में मेरे पास जब अपने को वॉल्यूम का परसेंटेज चेंज पता लग गया तो डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी होता है आपके पास मास बाई वॉल्यूम, मतलब कि परसेंटेज चेंज जो डेंसिटी में होगा, delta rho percentage is delta V percentage का नेगेटिव। अब डेल्टा रो परसेंटेज कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा माइनस ऑफ पॉइंट जीरो सिक्स, तो delta rho percent is point zero six percent, लेकिन ये नेगेटिव आएगा, क्यों, क्योंकि आपने वॉल्यूम बढ़ाया है तो डेंसिटी कम होगी, पर यहाँ पे केवल आपको वैल्यू बतानी है, है ना, तो वैल्यू आ जाएगा अपने पास पॉइंट जीरो सिक्स, थर्ड ऑप्शन ट्वेंटी वन का। ओके बच्चों, फिर इसके बाद आता है अपने पास ट्वेंटी टू, बेकेलाइट बीकर जिसकी वॉल्यूम डेंसिटी इतना है, partially filled, found that unfilled volume, यानी कि खाली स्पेस का वॉल्यूम जो है वो आपको हर टेम्परेचर पे, टेम्परेचर वेरी करे तो भी खाली स्पेस का वॉल्यूम चेंज नहीं होता। बच्चों ये क्वेश्चन नोट्स में करवाया हुआ आपको, इसमें आपको खाली स्पेस का जो वॉल्यूम है वो कैसे निकालना होता है, वो होता है टोटल कंटेनर का वॉल्यूम माइनस लिक्विड का वॉल्यूम। अब ये बोल रहे हैं खाली स्पेस का जो वॉल्यूम है वो बाद में चेंज नहीं हो रहा है, मतलब container minus liquid equals to container minus liquid. Container का वॉल्यूम आप कैसे लिखोगे, ये लिखोगे V C one plus gamma C delta T, V L one plus gamma L Delta T V C minus V L. अब इसके बाद ये क्या आ जाएगा, देखो वी सी, माइनस आएगा ना, माइनस लगाना है यहाँ तो, तो वी सी माइनस वी एल, ठीक है। फिर आ जाएगा V C gamma C minus V L gamma L delta T equals to V C minus V L, ये हो गया। तो V C gamma C equals to V L gamma L. V C gamma C कितना हो जाएगा इस केस में, वी सी गामा सी हो जाएगा मेरे पास कंटेनर का जो वॉल्यूम होगा। अब यहां पर देखो वी सी कितना होता है, थ्री अल्फा होता है, गामा सॉरी वी सी जो है, इन्होंने बोला कि कंटेनर का जो वॉल्यूम है वो तो दिया हुआ है 500, गामा कितना होता है थ्री अल्फा, तो इसके लिए आपको बीकर के लिए तो इतना दिया हुआ है six into ten to the power minus six, और लिक्विड के लिए कितना दिया हुआ आपको 1.5, तो V L 1.5 ten to the power minus four, तो ये कितना आएगा 5 इंटू ये हो जाएगा मेरे पास 30 ten to the power minus four V L one point five into ten to the power minus four. ये माइनस फोर से माइनस खत्म, तो वी एल कितना हो जाएगा थर्टी बाई वन पॉइंट फाइव यानी कि ट्वेंटी सी सी। तो इसमें अपना जो वॉल्यूम आएगा वो कितना आ जाएगा ट्वेंटी सी सी। ओके बच्चों नोट करें। 23 में आपको बोला है amount of solar energy received on earth surface per unit area per unit time is defined as solar constant. Solar constant में देखो क्या होगा, सोलर कांस्टेंट बेसिकली क्या होता है, energy per unit time per unit area. Dimension पूछा है सिंपल, तो ये तो इंटेंसिटी होता है। देखो एनर्जी होता है M one L two T minus two, time के लिए टी वन और एरिया के लिए एल टू, तो क्या आ जाएगा M one L zero, M one L zero T minus three, ठीक है। तो ये हो जाएगा M one L zero T minus three, first option यहाँ पर 23। ओके, फिर इसके बाद 24 में मेटेलिक स्फीयर जो है वो कूल होता है 50 डिग्री सेंटीग्रेड से 40 डिग्री सेंटीग्रेड 300 सेकंड में, है ना। एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर अराउंड इज 20, तो अराउंड जो है वो 20 एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है। अब इसमें देखो नेक्स्ट 5 मिनट, ये टाइम भी तो 5 मिनट ही दिया हुआ है, तो यहां पर हमें पता है T two minus T one upon delta T, इसको अपन क्या लिखते हैं T one plus T two by two average temperature minus T naught. दो इक्वेशन बनाओ, 50 माइनस 40 डिवाइड बाई 5 मिनट, इसके 50 और 40 का एवरेज कितना हो जाएगा, 50 और 40 का एवरेज हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा ten by five degree centigrade और मिनट के, ये हो जाएगा 45 माइनस टी नॉट। पहली इक्वेशन ये टी नॉट कितना है बेटा, टी नॉट दिया आपको 20, तो 45 माइनस 20 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 25। पहली इक्वेशन आ जाएगी। फिर दूसरा आ जाएगा मेरे पास 50 माइनस, दूसरे देखो इसने पूछा है कि अगले 5 मिनट में इसका टेम्परेचर कितना होगा, तो अगले 5 मिनट में मान लेता हूँ इसका टेम्परेचर कुछ नया, इसमें देखो ये T one minus T two होता है क्योंकि ये फाइनली रेट जो है वो नेगेटिव रेट होती है ना, इसलिए T one minus T two है ना। अब यहाँ पर देखो 40 के बाद मान लेता हूँ अगला temperature T two T three रहा होगा और ये भी 5 मिनट में बताना है, तो ये कितना हो जाएगा 40 प्लस टी थ्री का एवरेज माइनस ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास 40 minus T three divide by five minute, और इधर कितना आ जाएगा। अब देखो दोनों इक्वेशंस को ऐसा करते हैं डिवाइड करते हैं, ये सेकंड इक्वेशन है ना, इन दोनों इक्वेशंस को हम डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा ten by five forty minus T three by five, फिर उसके बाद ये आ जाएगा twenty five upon forty plus T three by two minus twenty. तो ये कितना हो जाएगा, देखो 5 से ही कटेगा 5 बार, ये 2 टाइम्स कैंसिल आउट, ओके। फिर उसके बाद ये आ जाएगा मेरे पास two forty plus T three by two minus twenty, और इधर आ जाएगा two hundred minus five T three, okay. तो ये रहेगा 40। तो बेटा इसको अब आप सोल्व करेंगे तो आपके पास four T three is two forty divide by, ये 40 से 40 खत्म, तो ये कितना आ जाएगा अपने पास 200 डिवाइड बाय 6, तो टी थ्री बनेगा 200 डिवाइड बाय 6 यानी कि 100 बाई 3, तो अप्रोक्सीमेटली 33 डिग्री सेंटीग्रेड। तो मेरा अप्रोक्सीमेट आंसर क्या आएगा 33 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके बच्चों, नेक्स्ट आता है calorimeter of water equivalent 20 gram. देखो कैलोरीमीटर का वाटर इक्विवेलेंट दिया हुआ है और कंटेन 180 ग्राम वाटर 25 पे। स्टीम जो है वो एम ग्राम है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे मिक्स की जाती है। फाइनल टेम्परेचर कितना आता है 31। तो एम कितना है, तो देखो mass of calorimeter C of calorimeter plus mass of water C of water delta T, mass of steam C of steam. देखो पहले तो स्टीम को कंडेंस होना पड़ेगा ना, फिर उसके बाद उसको स्टीम को भी जो है वो कहाँ पे आना पड़ेगा, जो फाइनल टेम्परेचर है वहां तक, डेल्टा टी। कैलोरीमीटर के लिए कितना दिया आपको 20 ग्राम वाटर इक्विवेलेंट, इसके लिए कितना है 180 इंटू वन, डेल्टा टी कितना है 31 माइनस ट्वेंटी फाइव, इतना ही चेंज हुआ बस। ये कितना हो जाएगा 540, ये हो जाएगा मेरे पास एम, स्टीम का मास एम दिया हुआ है ना, तो ये उसके बाद और ये 1 और ये हो जाएगा 69, क्योंकि 100 से वापस इसे भी 31 तक आना पड़ेगा। तो ये आएगा 200 hundred into six by five six ten approximately. तो अप्रोक्सीमेशन में आपका आंसर बनेगा। तो ये 6 से ऑलमोस्ट कितनी बार कटेगा, 100 बार, तो ऑलमोस्ट 2 ग्राम जो है वो आपका आंसर यहाँ बनेगा। अप्रोक्सीमेशन में अगर हम देखें बच्चों तो आपका आंसर जो है यहाँ पे वो बन जाएगा 2 ग्राम। ओके बेटा, फिर इसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चों, यहाँ पर अगले क्वेश्चन में आपको बोला है कि पहले तो वाटर की स्पेसिफिक हीट और आइस की लेटेंट हीट दिया हुआ है। 100 ग्राम पानी को जीरो डिग्री सेंटी, 100 ग्राम आइस को 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखा 20 ग्राम वाटर के साथ, 200 ग्राम वाटर के साथ, तो कितना आइस मेल्ट होगी आपको ये बताना है, जबकि फाइनल टेम्परेचर 0 है। तो आइस जो है वो भी 0 डिग्री सेंटीग्रेड से 0 तक आएगी और पानी जो है वो कहाँ पर है 25 डिग्री सेंटीग्रेड से, वो भी 0 तक आएगा। इसका मास कितना है 200 ग्राम। पर मैं मान लेता हूं कि केवल एम ग्राम मेल्ट होता है, भाई आइस सारी तो मेल्ट नहीं हो रही ना, इसलिए वो 200 ग्राम का कोई मतलब नहीं, 100 ग्राम का कोई मतलब नहीं, जितनी मेल्ट होगा वही तो हीट रिलीज करेगी, है ना, उसी को हीट रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा M into L is M of water C of water delta T. तो एम एल कितना दिया आपको यहाँ पर, इन्होंने दिया है L 3.4 ten to the power 5। Mass of water कितना है 200 ग्राम, इसको केजी में कन्वर्ट कर लो। सी वाटर कितना है 4200, डेल्टा टी कितना है 25 माइनस 0। तो ये हो जाएगा M 3.4 ten to the power 5 फाइव, तो फाइव से इसको अगर आप कैंसिलेशन करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली फाइव फोर्टी टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। देखो, अ, एट फोर्टी, ठीक है, एट फोर्टी टाइम्स कैंसिल होगा इंटू ट्वेंटी फाइव। तो इसको काटने के बजाय अपन इसको काट देते ना पांच बार, तो फोर्टी टू इंटू फाइव। अब यहां पर आप इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो एम कितना आ जाएगा, four two double zero into five divide by three point four into ten to the power five. अब ये आएगा अपने पास। अब यहाँ आंसर आपको ग्राम में लाना है ना, तो ऐसा करते हैं इसको तो four two into five ten to the power two करते हैं, इसको लिखते हैं thirty four ten to the power four लिख देते हैं। फिर आपके पास ये रहेगा फोर्टी टू इंटू फाइव यानी कि टू टेन। यहाँ पर देखो एक बार डेटा चेक कर लेते हैं अपन, ये केजी में एम ग्राम जो है वो आपको ग्राम में बताना है ना, तो एल अपन ने स्टैंडर्ड रखा है, मास ऑफ वाटर अपन ने वन बाई फाइव रखा है और अपन ने जो ये पूरा फिक्स रखा है तो टू बाई टेन, फाइव से फाइव टाइम्स कैंसिल आउट तो ये फाइव बच जाएगा, ठीक है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। उसके बाद यहाँ पर फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये forty two hundred into five divide by this, तो इधर इसको सॉल्व करते हैं अपन टेन टू the power five. देखो forty two into five divide by three point four और इधर आ जाएगा ten to the power minus three. ये कितना हो जाएगा two ten divide by three point four ten to the power minus three. अब three point four divide by two ten, तो थ्री पॉइंट फोर से अगर हम मल्टीप्लाई करें तो अप्रोक्सीमेटली कितना कटेगा ये अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे कैंसिल होगा टू टेन, तो ये थर्टी फोर का अगर सिक्स टाइम्स देखें तो थर्टी फोर इंटू सिक्स कितना होता है, थर्टी फोर इंटू सिक्स होता है मेरे पास टू जीरो फोर, तो ये ऑलमोस्ट सिक्सटी वन टाइम्स कैंसिल हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली, है ना, क्योंकि थर्टी फोर इंटू सिक्स होता है टू जीरो फोर, उससे थोड़ा सा ज्यादा है ना टू टेन, तो, तो यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन में फर्स्ट ऑप्शन बन जाएगा अपना। ओके बच्चों, फिर आता है नेक्स्ट 27, टू डिफरेंट वायर जिनकी लेंथ एल वन एल टू है, temperature of coefficient of expansion जो है वो अल्फा वन अल्फा टू दिया हुआ है, इनको एंड टू एंड जोड़ा तो इफेक्टिव लेंथ टेम्परेचर कोफिशिएंट कितना होगा। देखो effective temperature coefficient alpha series में होता है एल वन अल्फा वन, है ना, ये एक डायरेक्ट फॉर्मूला है बच्चों। अल्फा सीरीज जो होता है वो होता है L one alpha one plus L two alpha two upon L one plus L two, है ना। इवन आप टेम्परेचर कोफिशिएंट और रेजिस्टेंस पढ़ते हो ना, वहां भी कॉम्बिनेशन ऐसे ही करते हैं सीरीज के लिए। तो अपना ये डायरेक्ट फॉर्मूला 27 का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। आता है नेक्स्ट 28 में temperature theta at the junction of two insulating sheet having thermal resistance R1 R2। अब इसमें देखो जो करंट यहां से फ्लो होगा उतनी ही यहां से फ्लो होगा, तो I1 और I2 तो यहां सेम होगा। I1 क्या हो जाएगा डेल्टा टी यानी कि थीटा टू माइनस थीटा, है ना। इसको ऐसा करो, इसको I2 बोल दो और इसको I1 बोल दो, तो ये I2 और ये I1, तो theta two minus theta upon R, R क्या हो जाएगा R2, और ये हो जाएगा theta minus theta one upon R one. अब इन दोनों को जब आप सेम करोगे तो theta two R one theta R one theta R two minus theta one R two, तो theta two R one theta one R two R one plus R two, तो theta one R one plus theta two R one plus theta one R two, ये इस तरह से अपना फाइनल आंसर जो है वो सही बनेगा। इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो, थर्ड ऑप्शन जो है वो यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, फिर आते हैं 29 पे। 29 में आपको यहाँ पे दो स्टेटमेंट गिवन है। When a rod lying freely is heated, no thermal stress is developed. सही बात है, कोई थर्मल स्ट्रेस नहीं होगा, जितना उसको एक्सटेंशन होना है हो जाएगा। On heating length of rod increase. देखो हीटिंग करने से लेंथ ऑफ रॉड इंक्रीज होती है, ये भी बात सही है, लेकिन ये इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है। थर्मल स्ट्रेस इसलिए डेवलप नहीं हुआ क्योंकि उस रॉड को फ्रीली एक्सपेंड होने से रोकने वाला कोई नहीं था, इसलिए थर्मल स्ट्रेस यहाँ डेवलप नहीं हुआ। तो नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन, दोनों सही तो है लेकिन करेक्ट एक्सप्लेनेशन ये नहीं होगा। ओके, उसके बाद आते हैं हम 30 पे। तीन रोड जिसमें आइडेंटिकल क्रॉस सेक्शन है, length are made of three different material of thermal conductivity K one K two K three. ठीक है, ये ज्वाइन की जाती है their end to to make a long rod, one end hundred पे है, दूसरा 70 पे है और ये 20 और 0। Correct relation between K one K two K three. देखो सिंपल सा यहाँ पे जितनी करंट इसमें से निकलेगी उतनी ही इसमें से और उतनी ही इसमें से। आई क्या हो जाएगा डेल्टा टी बाई are. तो मैं ये बोल सकता हूं डेल्टा टी, यहां डेल्टा टी कितना है, यहां है 30 का ड्रॉप, यहां है 50 का ड्रॉप और यहां है 20 का ड्रॉप। तो इसका मतलब 30 by R one, fifty by R two. अब यहां पर आर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा one upon K L by A. ठीक है, तो आर हो जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टी, आर वन क्या हो जाएगा यहाँ पर के वन, भाई आर के के इनवर्स होता ना, एल और ए तो सेम है, thirty K one, fifty K two और ट्वेंटी के थ्री। अब देखो कौन से ऑप्शन इस रिलेशन को मैच कर रहे हैं। के वन को अगर मैं फाइव लेता हूं और के टू को अगर मैं टू लेता हूं तो क्या मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है। इधर तो आएगा वन फिफ्टी, इधर आएगा हंड्रेड, गलत। अब इसको देख के हम ये बोल सकते हैं कि जो के थ्री है वो सबसे ज्यादा है। पहले तो देखो के थ्री सबसे ज्यादा के वन से और के टू सबसे कम, तो रिलेशन क्या ऐसा दिया हुआ है? नहीं, ये भी नहीं दिया हुआ है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। इसको देखते हैं, टू और थ्री लेता हूं तो टू अगर मैं लेता हूं तो ये कितना आ जाएगा सिक्सटी, इसको थ्री लेता हूं तो मैच कर रहा है। टू और फाइव लेता हूं तो टू का है मतलब यहाँ हंड्रेड और फाइव का मतलब यहाँ पर ये भी हंड्रेड, बिल्कुल ठीक है, थर्ड ऑप्शन मैच कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है ना। और फोर्थ तो वैसे ही गलत है। तो यहाँ पे आपको बस इस इक्वेशन को मैच करके देखना है कौन सेटिस्फाई कर रहा है। ओके बच्चों, इसके बाद आपको बोला है कि दो metal wire, identical metal wire जो है, आइडेंटिकल मतलब लेंथ और एरिया सेम होना, के वन के टू इनकी थर्मल कंडक्टिविटी है, इफेक्टिव थर्मल कंडक्टिविटी पूछा है कॉम्बिनेशन में जब इनको सीरीज में जोड़ा है। देखो सीरीज में हमें पता है कि आर क्या होता है, R one plus R two, ये हो जाएगा two L effective length upon K effective area, L upon K one A, L upon K two A. तो यहाँ पर के इफेक्टिव क्या हो जाएगा two K one K two, K one plus K two. तो मेरा आंसर यहाँ हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन थर्टी वन का। फिर इसके बाद आता है थर्टी टू। थर्टी टू में आपको बोला है कि each side of a box made of metal sheet of cubic shape is A at room temperature T. Coefficient of linear expansion of metal is alpha. Sheet is heated uniformly by small temperature T. New temperature is this. Calculate increase in volume. देखो वॉल्यूम में इंक्रीज क्या होता है, delta V by V is gamma delta T. Delta V volume क्या हो जाएगा ए क्यूब, गामा कितना हो जाएगा थ्री अल्फा डेल्टा टी। तो डेल्टा we कितना हो जाएगा three alpha A cube delta T. तो three alpha A cube delta T मेरा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही है, बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन। और लास्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन जिसमें आपको बोला है बायोमेट्रिक स्ट्रिप है of constant constants of metal A and B. तो यहाँ पर बाई मेटेलिक स्ट्रिप जो है वो ए और बी की बनी हुई है और mounted rigidly as shown. Metal A is higher coefficient of expansion, तो ए का कॉफिशिएंट जो है वो बी से ज्यादा है। When both when the metallic strip is placed in cold bath it will, है ना, जब मेटलिक स्ट्रिप को हम कोल्ड बाथ में रखेंगे तो क्या होगा, ठीक है। अब जब मेटलिक स्ट्रिप को हम कोल्ड बाथ में रखेंगे तो उस केस में देखो जिसका एक्सपेंशन अल्फा ज्यादा है उसका डेल्टा एल भी ज्यादा होगा, तो डेल्टा एल यहाँ पर जो है वो क्या होगा, बी के लिए ज्यादा, ए के लिए ज्यादा होगा। अब ए के लिए जब ये यहां पर देखें बच्चों, ए के लिए डेल्टा एल ज्यादा है, मतलब यहाँ डिक्रीमेंट है, तो एल वाली ए वाली रॉड जो है वो छोटा होना चाहेगी, है ना, और बी वाली रॉड जो है बड़ा रहना चाहेगी, लेकिन दोनों अलग अलग तो नहीं रह सकती ना। इसका मतलब ये इस तरह से मुड़ेगी, तो इसका मतलब ये जो सिस्टम है वो इस तरह से बेंड होगा। ऐसा होकर ए अंदर और बी बाहर रहकर, देखो जिसकी लेंथ कम होती है वो हमेशा अंदर होता है, तो ए की लेंथ यहाँ कम होगी ना, क्योंकि यहाँ पर ए की लेंथ जो है पहले इक्वल लेंथ थी, बाद में डिक्रीमेंट ए में ज्यादा हुआ, तो ए की लेंथ फाइनली लेंथ बी से कम आएगी, तो इसका मतलब ये जो है वो इस तरह से बेंड होगी, तो बेंड टुवर्ड्स लेफ्ट अपना कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा यहाँ पर, फोर्थ, है ना। तो इस तरह से आपने देखा बच्चों की जितने भी कंसेप्ट पे यहाँ क्वेश्चन पूछे गए थे JEE Main में, वो सारे वही क्वेश्चंस थे जिसकी हम प्रैक्टिस करते हैं, है ना। इस तरह की प्रैक्टिस के बाद फाइनली जो आप यहाँ पर GuruNEETi का रिवीजन करेंगे, GuruNEETi से अपने कंसेप्ट का रिवीजन करेंगे, तो आपको JEE Main के लिए मान लीजिए कंप्लीट रिवीजन यहाँ पे मिल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली, और आपके जो दो बचे हुए अटेम्प्ट हैं उसमें आपको काफी हेल्प मिलेगी। ओके बच्चों, GuruNEETi के एपिसोड सारे देखें, यूट्यूब चैनल को फॉलो करें, CLC के यूट्यूब चैनल पे आपकी JEE Main की रैंक को इंप्रूव करने के लिए काफी सारा कंटेंट अवेलेबल है। अपने दोस्तों को सलाह दें, यूट्यूब चैनल पे विजिट करें CLC की। ओके बच्चों, thank you, जय CLC.